असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे खेरियो से होंगे आज मैं आप लोगों को मिक्स ताल तड़का बनाना सिखाऊंगी एक नए अन्दास में तो आप लोगों ने पूरी रेसीपी को देखना है और मुझे अपना फीड़बेक जरूर देना है रेसीपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने कड़ाई में ओई ले दिया इसमें मैंने प्यास डाल दिये थे और प्यास हमारे सॉफ्ट होने लग गए है अब हम इसमें डाल देंगे अद्रक लेसन का पेस्ट दो चमच आप लोगों ने इसमें अद्रक लेसन का पेस्ट अड़ कर देना है खुश्बू आने तक इसको पकाएंगे तो माशाला बहुत ही जबरदस तरीके से मैंने इसको मिक्स कर दिया और अध्रेकलेशन डालते ही खुश्बू आना शुरू हो चुकिए अब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी दो टमाटर मैंने इसमें डाल दिया टुमाइरों को अच्छी तना उसे सॉफ्ट कर देंगे सग्माइरों को स्वाइए अब हम इसे मीशच में बाकी के मसाले डाल देंगे लाज मुर्जों का पाउडर, धन्या पाउडर, जीरा पाउडर, पैप्रिका पाउडर, हस्पेजाइक का नमक और हल्दी पाउडर माशाला मैंने इसको बहुत अच्छी तरह से भूना है आप हम इसमें डाल डाल देंगे जो मेरे पास दो खिसम की डाल मूंग और मसूर इन दोनों को मैंने मिक्स कर दिया था और तकरीबन दो गंटे के लिए भिगो कर रख दिया था अच्छी तरह से इसको भून लेंगे अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्चों को हस्पे जरूरत आप लोगों ने इसमें डाल देनी है हरी मिर्चें इसके इलावा इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है अब मैं इसमें हस्पे जरूरत पानी आड़ कर दूगी क्योंके दाल हमारी बहुत अच्छी तरह से भून चुकी है, हस्पे जरूरत इसमें पानी आड़ कर देंगे ठीक है, मैं इसमें इतना पानी आड़ कर रही हूँ अच्छी तरह से चमच को चला लेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए गलने के लिए छोड़ देंगे ठीक है, तकरीबन 10 मिनिट मैं इसको कवर करके पकाऊंगी उसके बाद लेके चलूँगी नेक्स टेप की तरफ 10 मिनिट के बाद माशाला से दाल हमारी गल चुकी है, दूसरी तरफ मैं इसका तड़का त्यार करती हूँ इसमें मैंने आउयल ले लिया प्यास डाल दी, जीरा और तड़का मिर्च ठीक है, यह आप लोगों ने चीज़ें डाल देनी है और एक खुश्बू आने तक मैं इसको पकाऊंगी उसके बाद चलेंगे, नेक्स टेप की तरफ माशाला बहुत अच्छी खुश्बू आने लग गई है जीरे की और प्यास की अब मैंने इसमें डाल में डाल दिया और इसको जलती से कवर कर देंगे माशाला बहुत ही अमेजिंग तरीके से गरा मसाला पाउडर मैंने इसमें डाल दिया हरा दनिया इसमें डाल देंगे अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे तो चलते हैं इसकी फाइनल लुक की तरफ फाइनल लुक आ चुकी है माशालास से हमारी दाल तड़का बिल्कुल त्यार हो चुकी है एक नई अंदास में तो आप लोगों ने पूरी रैसीपी को देखने है मुझे अपना फीड़बेक ज़रूर देना है रैसीपी पसंदाएं लाइक करें शेयर करें कल न्यूर रैसीपी के साथ हाजिर होंगी अलाहाफीज